जय हिंद दोस्तों, मैं आपका साथी अभिषेक जैतवार स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Abhishek Jaitwar inform में। तो दोस्तों, जो भी भाई ITBP में जाने का शौक़ रखते हैं तो उनके लिए उनकी वैकेंसी आ चुकी है, ठीक है। और ये ITBP की पैरामेडिकल स्टाफ रिक्रूटमेंट 2024 है। इसमें कब से ऑनलाइन फॉर्म है, क्या लास्ट डेट है, क्या करेक्शन डेट है, ये सारा कुछ इसके बारे में मैं आपको डिटेल से बता दूंगा। कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, कौन-कौन नहीं, ये सारा कुछ बता दूंगा। तो आप बस लास्ट तक बने रहिएगा, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। और अगर से आपका सपना है ITBP में जाने का, तो मैं उम्मीद रखता हूं कि आपका इस बार इस वैकेंसी में ITBP में जाने का सपना पूरा हो, ठीक है। तो दोस्तों, सारी कुछ डिटेल यहाँ पर एक एक करके हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करें तो, तो दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इसके जो फॉर्म है, ठीक है दोस्तों, इसके जो फॉर्म है आपके अप्लाई होने के, तो 29 जून से फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। मतलब 29 जून से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं। और बात करें कि इसकी लास्ट डेट कब तक रहेंगी, तो 28 जुलाई तक। लेकिन आप 28 जुलाई का वेट ना करें, आप जो है इसका 20 जुलाई तक कैसे ही फॉर्म, कैसे भी फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि लास्ट के दिनों में जो है आपकी साइट नहीं चलती है, ठीक है। अब बात कर ले कि लास्ट डेट आपको जो फ़ी की पेमेंट की है तो वो कब रहेंगी, तो अष्ट-, 28 जुलाई तक ही करना है आपको, आपको डिले नहीं करना है फ़ी पेमेंट में भी, ठीक है। अब रही बात इसमें P T, P, P T, P S T भी होगा, हाँ P T, P S T होगा, दौड़ भाग और आपका हाइट वेट चेस्ट होगा आज, तो उसके लिए जो है अभी शेड्यूल नहीं आया है, एडमिट कार्ड के लिए भी अभी शेड्यूल नहीं आया है, ठीक है। अब बहुत सारे भाई ये भी चिंता करते हैं कि भैया ये बता दीजिए कि हम जो है इसकी एप्लीकेशन फ़ी क्या रहेंगी। तो दोस्तों मैं बता दूं कि जो एप्लीकेशन फ़ी है, इसमें बात करें एप्लीकेशन फ़ी की, तो एक पोस्ट में आपकी दो सौ रुपये रहेंगी इन कैटेगरी वालों के लिए, और जो एस सी एस टी वाले हैं और फीमेल है उनको कोई फ़ीस नहीं लगेंगी, ठीक है। और बात करें अगर से इस पोस्ट के लिए, तो इस पोस्ट में आपको क्या क्या लगने वाला है, तो सौ रुपये लगने वाला है इन कैटेगरी वालों को, बाकी एस सी एस टी और फीमेल को कोई भी यहाँ पर फ़ी नहीं लगने वाली है, ठीक है। अब बात कर लेते कि भाई साहब कि यहाँ पर आपकी पोस्ट जो निकल के आई है वो कौन-कौन सी है, ठीक है। तो बता दूं कि ये जो पोस्ट है आपकी यहाँ पर एसआई की पोस्ट निकल के आई है स्टाफ नर्स के लिए, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि पैरामेडिकल स्टाफ की भर्ती है। इसमें एज आपकी 21 से 30 साल होने वाली है, और एएसआई मतलब फार्मासिस्ट जिसके लिए 20 से 28 साल एज होने वाली है, और हेड कांस्टेबल मिडवाइफ जिसमें 18 से 25 वर्ष आपकी एज होने वाली है, ठीक है। और जो है इसमें जो देखा जाए तो एज रिलैक्सेशन भी आपको एज के अकॉर्डिंग मिलने वाला है कैटेगरी अनुसार, ठीक है। अब बात करें दोस्तों यहाँ पर कि ये जो वैकेंसी है इसमें कौन-कौन जो है अप्लाई कर सकता है, आपके पास क्या-क्या होना चाहिए। तो बता दूं कि जो स्टाफ नर्स है, तो स्टाफ नर्स की आप वैकेंसी इस प्रकार से देख रहे होंगे। इसमें आपका क्लास ट्वेल्थ होना चाहिए इंटरमीडिएट के साथ, वो भी ठीक है। और इसके अलावा आपको देखा जाए तो आपके पास क्या होना चाहिए, जीएनएम वगैरह होना चाहिए, ठीक है, जीएनएम होना चाहिए। जीएनएम अगर से आपने किए हो तो आप कर सकते हो। और इसके अलावा आपके पास जो है registered with central nursing council है ना, for state nursing council ये होना चाहिए और desirable three years for experience आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप जो मैंने आपको बताया। और एएसआई के लिए क्या होना चाहिए, एएसआई के लिए आपको क्लास ट्वेल्थ होना चाहिए। और इसके अलावा आप यहाँ पर डिटेल देख रहे होंगे, है ना, आप डिटेल देख रहे होंगे जो मैं आपको सामने धीरे धीरे ले जा रहा हूँ, ये डिटेल आपके पास होना चाहिए। मतलब आपके पास जो registered as a pharmacist under the pharmacy pharmacy act उन्नीस सौ अड़तालीस के अनुसार जो जो यहाँ पर मांगी गई है योग्यता वो आपके पास होना चाहिए, ठीक है। और बात कर ले कि यहाँ पर हेड कांस्टेबल मिडवाइफ के लिए तो उसमें आपको क्लास टेंथ होना चाहिए और इसके साथ साथ आपको जो है auxiliary nursing midwife course course किया होना चाहिए आपने, है ना, कोई भी इंस्टीट्यूट से। और इसके अलावा आपको जो है registered in nursing council of central government of state government में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, ठीक है। अब बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपकी किसके सिलेक्शन प्रोसेस की। तो सिलेक्शन प्रोसेस क्या है इसका ये बताऊंगा, लेकिन उससे पहले मैं दोस्तों आपको जितने भी भाई किसी भी एग्ज़ाम में Hindi की तैयारी करते हैं तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी बता दूं मैं आपको।
तो दोस्तों मैं बता दूं कि आपके लिए बेस्ट बुक मार्केट में निकल के आ चुकी है, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की है। और दोस्तों इस बुक की खास बात मैं बता दूं कि ये जो बुक है इसमें 2024 तक जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं उनके सारे दोस्तों क्वेश्चनों को इस बुक में अटैच किया गया है। और वो भी दोस्तों इस बुक में चौबीस सौ प्लस बहुविकल्पी प्रश्नों के साथ इसको हंड्रेड परसेंट गारंटेड के साथ बुक को तैयार किया गया है। इसके इस बुक की खास बात यह है कि इससे आप दोस्तों जैसे कि एस एस सी जी डी की एग्ज़ाम और दोस्तों यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्ज़ाम, इन सब की भी तैयारी कर सकते हो, यूपी एस आई की तैयारी कर सकते हो, यूपी टीजीटी, पीजीटी और सीटेट, इन सभी एग्ज़ाम की, अन्य सभी एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हो जिसमें दोस्तों SAMANYA Hindi पूछा जाता है, ठीक है। तो इस बुक की खास बात यह है कि इसमें विगत वर्षों में जितने भी प्रश्न आए हैं अन्य एग्ज़ाम में जिसमें भी Hindi आता है उन सभी क्वेश्चनों को इसमें सम्मिलित किया गया है। तो अगर से देखा जाए तो SAMANYA Hindi की तैयारी करने के लिए one of the best book है। अगर से आप इसे परचेस करना चाहते हो तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, जहां से आप इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं या ऑफलाइन अपने नज़दीकी मार्केट से भी परचेस कर सकते हैं।
तो दोस्तों हम बता देंगे अब आपको सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होने वाला है इसमें। तो सिलेक्शन प्रोसेस आपका इसमें सबसे पहले फिजिकल होगा, उसके बाद रिटन एग्जाम, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर मेडिकल। मतलब फिजिकल पहले देना है, ऑलरेडी यहाँ पर दौड़ भाग का टेस्ट होगा तो भीड़ कम हो जाएंगी। उसके बाद रिटन एग्जाम होगा फिजिकल क्वालिफाई लोगों का, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर मेडिकल, ठीक है। इस प्रकार से आपका जो है फाइनल इसमें सिलेक्शन होने वाला है, ठीक है। इसके अलावा इससे रिलेटेड अगर से और कोई भी डाउट होंगे तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपका डाउट क्लियर करने की पूरी पूरी कोशिश करूँगा। और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे ही आने वाली अच्छी अच्छी वैकेंसी की अपडेट मैं इस चैनल के माध्यम से आपके लिए लेकर के आता रहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।